गढ़चिरौली पुलिस बल और सीआरपीएफ की संयुक्त कार्रवाई। गढ़चिरौली 14 जनवरी पोम के गुट्टा सीमा पुलिस उपमंडल प्रमुख के तहत एटापल्ली तालुका के अंतर्गत आ रही है। 14 जनवरी को प्राप्त गोपनीय सूचना के आधार पर स्पेशल ऑपरेशन स्क्वाड गढ़चिरौली थाना पाटीगुट्टा और सीआरपीएफ एक सौ इक्यानवे बटालियन की ई कंपनी के जवान जहल नक्सली करण उर्फ दुलसा पेटा नरोटे गढ़चिरौली पुलिस के जवानों ने वारदात को अंजाम देने में सफलता हासिल की है। गिरफ्तार करना विवो करण उर्फ दुलसा पेटा नरोटे निवासी मौजा गोरगुट्टा नक्सली संवेदनशील उम्र 30 वर्ष पोम के गुट्टा एटापल्ली जिला गढ़चिरौली एक प्लाटून नंबर व चौदहवें सशस्त्र बलों के सदस्य के रूप में कार्यरत थे। वह गुट्टा दलम के सदस्य और नक्सल एक्शन टीम के सदस्य भी थे। वह 2008 में पोस्टे भामरागढ़ इलाके में डोंबर जंगल कॉम्प्लेक्स चाकमक और राजू धुरवा सपोर्टे दमारचा इलाके के मौजा कोरेपल्ली चाकमक और 2010 में टोंडर निवासी चक्कू की हत्याओं में शामिल था। 2009 में वह उप पोस्ट राजाराम क्षेत्र के मौजा गुड्डीगुडम में सागौन की लकड़ी से लदे एक ट्रक में आगजनी के मामले में शामिल था। साथ ही वह 14 अगस्त 2020 को पोम के कोठी में दुशांत नंदेश्वर की हत्या में सक्रिय रूप से शामिल था। पर रवि जुरु पुंगती 11 जून 2020 को किदारटोला में आयोजित किया गया। गुंडाजूर वर्ष 2021 में पोम के गुट्टा पर पोस्ट अटैक में दो बार, पोस्ट अटैक में पोम के बरगी पर भी 18 सितंबर 2021 को सूरजगढ़ में सोमाजी चैतू सदमे की हत्या में दिनांक 26 फरवरी 2021 को अपनी पत्नी के साथ पुरसलगोंडी विवाह के लिए जाते समय अशोक राम कोरसामी मंगुती की हत्या में और डीटी 3 अप्रैल 2021 को राम मंगू तलंदी वह बुर्गी की हत्या में सक्रिय रूप से शामिल था। 11 जनवरी 2022 को नरगुंडा क्षेत्र में दो वन रेंजरों की पीट पीट कर हत्या कर दी गई और उनके पास से जीपीएस, हथौड़ा, मोबाइल, दोपहिया वाहन और अन्य सामग्री चोरी हो गई। वह जिले में विभिन्न हिंसक घटनाओं में शामिल रहा और उसके खिलाफ कुल 16 मामले दर्ज किए गए हैं। महाराष्ट्र सरकार ने रुपए का इनाम घोषित किया था। इसके अलावा गढ़चिरौली पुलिस इस बात की जांच कर रही है कि वह और कितने अपराधों में शामिल है। इस अभियान में पुलिस अधीक्षक अंकित गोयल उनके मार्गदर्शन में एवं अपर पुलिस अधीक्षक सोमय मुंडे, अपर पुलिस अधीक्षक समीर शेख, अपर पुलिस अधीक्षक अहेरी अनुज तारे उनके नेतृत्व में पास हुआ। पुलिस अधीक्षक अंकित गोयल उन्होंने नक्सलियों की हिंसक गतिविधियों पर अंकुश लगाने के लिए नक्सल विरोधी अभियान को तेज कर दिया है और नक्सलियों से नक्सलवाद के हिंसक रास्ते को छोड़कर आत्मसमर्पण करने और सम्मानजनक जीवन जीने की अपील की है। BCN news के लिए अहेरी से आसिफ खान पठान की रिपोर्ट।